नमस्कार बच्चों, मैं Ruchi Saxena आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज मैं आपको पद परिचय पढ़ाने जा रही हूँ। आप लोग पहले पढ़ चुके हैं कि वाक्य में प्रयुक्त शब्द ही पद कहलाते हैं। बेटा, जैसे यहाँ पर हमने बताया है, राम जाता है। राम क्या है? राम एक पद है। जाता है क्या है? ये भी एक पद है। पद परिचय देते समय हमें क्या करना होता है? जिस तरह से हम व्यक्ति का परिचय देते हैं, उसी तरह से पदों का परिचय भी दिया जाता है। जिस तरह से व्यक्ति का परिचय देते समय उसका हमें नाम बताना होता है, उसके गुण बताने होते हैं, उसके कार्य आदि का विवरण देना होता है, उसी तरह पद का परिचय देते समय हमें पद का नाम, गुण, प्रकार आदि के बारे में भी सूचना देना होती है, उसे ही हम पद परिचय कहते हैं। अगर हम सरल तरीके से पद परिचय की परिभाषा समझना चाहें तो वह है व्याकरण की दृष्टि से पद का पूरा परिचय देना ही पद परिचय कहलाता है। पद परिचय देते समय निम्नलिखित बातें हमें बताई जानी चाहिए। वो बातें क्या हैं कि पद परिचय में शब्द का भेद, उपभेद बताने के साथ साथ उसके लिंग, वचन, कारक आदि का भी परिचय दिया जाता है। बच्चों, पद कितने प्रकार के होते हैं? पद दो प्रकार के होते हैं। एक होता है विकारी पद और दूसरा होता है अविकारी पद। अब हमें विकारी और अविकारी के बारे में मालूम होना चाहिए। विकारी शब्द क्या होते हैं? ये शब्द लिंग, वचन और काल के कारण अपना रूप बदल लेते हैं। जैसे लड़का का लड़के, लड़कियां, लड़कों आदि। इसके अंतर्गत क्या आता है? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण आते हैं। अविकारी शब्द क्या होते हैं? अविकारी शब्द, ये शब्द लिंग, वचन और काल के कारण अपना रूप नहीं बदलते हैं। ये सदैव एक रूप में ही रहते हैं, जैसे धीरे धीरे, आगे पीछे, वह आदि। इसके अंतर्गत क्या आता है? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक तथा निपात आते हैं। बच्चों, हम लोग क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन निपात क्या होते हैं? निपात ऐसे अव्यय जो किसी शब्द के बाद लगकर उस पर विशेष बल देते हैं, उन्हें हम निपात कहते हैं, जैसे ही, भी आदि।
अब हम लोगों को पद परिचय में प्रकार मालूम होना चाहिए। पद परिचय कितने प्रकार के होते हैं? ये आठ प्रकार के होते हैं। जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मय आदि बोधक। हमें इन आठों का परिचय पद परिचय देते समय देना होता है। विभिन्न शब्दों के परिचय में हमें निम्नलिखित बातों का उल्लेख करना होता है। जैसे हम जब संज्ञा के विषय में बात करते हैं तो सबसे पहले हम उसके भेद बताते हैं, उसके बाद लिंग बताते हैं, वचन बताते हैं, कारक तथा क्रिया के साथ संबंध बताते हैं। बच्चों, संज्ञा किसे कहते हैं सभी को मालूम है। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। अब हमें इसका बताना पड़ता है कि इसका भेद यहाँ पर कौन सा है, ये व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है या भाववाचक है। उसके बाद हमें बताना पड़ता है कि वो संज्ञा का लिंग क्या है, स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। फिर वचन बताना पड़ता है, फिर कारक तथा क्रिया के साथ संबंध बताना पड़ता है। दूसरा नंबर आता है सर्वनाम का। सर्वनाम किसे कहते हैं बच्चों? संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। इनके भेदों का परिचय देते समय हमें बताना पड़ता है कि इसका ये कौन सा प्रकार है, ये पुरुषवाचक है, निश्चयवाचक है, अनिश्चयवाचक है, संबंधवाचक है या सार्वनामिक है, सार्वनामिक वाचक है, प्रश्नवाचक है या निजवाचक है। इसका कौन सा भेद यहाँ पर है ये हमें बताना पड़ता है। फिर हमें लिंग, वचन, कारक तथा क्रिया के संबंध के साथ उसका संबंध बताना पड़ता है। फिर तीसरा नंबर आता है विशेषण का। विशेषण में हमको बताना होता है कि विशेषण के सबसे पहले विशेषण की परिभाषा आप सबको मालूम है ना। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? विशेषण कहलाते हैं। और इसमें उनके हमें भेद बताने पड़ते हैं कि गुणवाचक विशेषण है, संख्यावाचक है, परिमाणवाचक है, सार्वनामिक विशेषण है। फिर हमें जो है सार्वनामिक वाचक विशेषण है बताना होता है कि इसमें लिंग कौन सा है, वचन कौन सा है तथा विशेषण का उल्लेख करना होता है। चौथा आता है आपका क्रिया। अब बच्चों, क्रिया किसे कहते हैं? जो शब्द किसी कार्य के होने या करने का बोध कराते हैं वे क्रिया शब्द कहलाते हैं। फिर हमें उनके भेदों को बताना पड़ता है कि वे सकर्मक हैं कि अकर्मक हैं, द्विकर्मक हैं कि प्रेरणार्थक हैं कि पूर्वकालिक हैं या संयुक्त हैं। फिर हमें उनका लिंग बताना पड़ता है, वचन बताना पड़ता है, काल बताना पड़ता है, कर्ता, कर्म आदि का उल्लेख करना पड़ता है। बच्चों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि क्रिया के भेद जो होते हैं दो आधारों पर होते हैं। एक कर्म के आधार पर होता है, दूसरा रचना के आधार पर होता है। कर्म के आधार पर जो होते हैं वो अकर्मक और सकर्मक क्रिया होती है। रचना के आधार पर जो होते हैं वो क्या होते हैं? ये पांच प्रकार के होते हैं: सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया।
इसके बाद हमें पांचवा बताना होता है क्रिया विशेषण। अगर वो क्रिया विशेषण है तो उसका हमें भेद बताना पड़ता है। क्रिया विशेषण किसे कहते हैं बेटा? जो शब्द क्रिया शब्दों की विशेषता बताते हैं वे क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इसमें हमें उनके भेदों को बताना पड़ता है कि वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, कालवाचक क्रिया विशेषण है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण है या परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, तथा उस क्रिया का उल्लेख जिसकी विशेषता बताई जा रही हो उसका परिचय हमें देना होता है। छठे नंबर पर आता है आपका समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक क्या होता है? यहाँ पर समुच्चय बोधक होते हैं दो शब्दों, वाक्यांशों तथा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। फिर उनके हमें भेदों का उल्लेख करना होता है कि वो समानाधिकरण समुच्चय बोधक है कि व्यधिकरण समुच्चय बोधक है। उसके बाद जिन दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को मिला रहा होता है उसका उल्लेख हमें करना पड़ता है। सातवें नंबर पर आता है संबंध बोधक। संबंध बोधक बच्चों क्या होते हैं? जो अविकारी शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बाद लगकर उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से होने का बोध कराते हैं वे संबंध बोधक कहलाते हैं। उसके बाद उन दो संज्ञा सर्वनाम शब्दों का उल्लेख जिनका संबंध बताया जा रहा है उनका परिचय दिया जाता है। फिर आठवां आपका आता है विस्मय आदि बोधक। विस्मय आदि बोधक क्या होते हैं? जो शब्द आश्चर्य, हर्ष, शोक, घृणा, विस्मय आदि के भाव प्रकट कर रहे होते हैं वे विस्मय आदि बोधक कहलाते हैं और उनका उल्लेख किया जाता है। ये तो हमें आठ पदों के प्रकारों का परिचय देते समय बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी। और सबसे पहले हमको समझ लेना है कि लिंग क्या है। लिंग दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पुल्लिंग और दूसरा होता है स्त्रीलिंग। उसके बाद हमको वचन का परिचय देना होता है कि वचन कौन सा है। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। पद परिचय देते समय हमें कारक और कारक चिन्हों का ज्ञान होना भी आवश्यक है, तभी हम कारक के विषय में बता पाएंगे। कारक सभी को मालूम है, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के द्वारा का संप्रदान को के लिए आपादान से संबंध काके की या रारेरी अधिकरण में पे पर ऊपर के नीचे के भीतर आदि संबोधन कारक हे रे अरे ओ आदि, इन सब का परिचय हमें पद परिचय देते समय करना होता है। अब हम यहाँ पर कुछ वाक्यों के द्वारा आपको पद परिचय समझाने का प्रयास करेंगे। सेंटेंस है आपका, वाक्य है यहाँ पर, राम घर जाओ। अब हमें आपको यहाँ पर राम और घर दो शब्दों का पद परिचय हमको देना है। पहला शब्द है राम। राम क्या है? कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है।
पुल्लिंग है, एक वचन है, संबोधन कारक में संबोधित संज्ञा का प्रकार ही है। मेरे ख्याल से सभी को समझ में आ रहा होगा। घर क्या है? घर एक जातिवाचक संज्ञा है, पुल्लिंग है, एक वचन है, कर्म कारक में स्थानवाचक क्रिया विशेषण का प्रकार ही है। तो इस प्रकार हम इन्हें इन शब्दों का पद परिचय दिया। अब दूसरा उदाहरण देखिए, वो स्वयं खाना बना सकती है। यहाँ पे दो शब्दों का हमें पद परिचय देना है, एक शब्द है वह और दूसरा है स्वयं। वह क्या है? अन्य पुरुष सर्वनाम है, एक वचन कर्ता कारक में बनाना क्रिया के लौकिक कर्ता का प्रकार ही है। स्वयं क्या है? निजवाचक सर्वनाम है, एक वचन कर्ता में सर्वनाम वह पर बल देने का कार्य कर रहा है। तो इस प्रकार इन दो शब्दों का हमने जो पद परिचय दिया, मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। थर्ड हमने उदाहरण लिया है, सब लोग घर गए। यहाँ पे हमें गए शब्द का जो है वो पद परिचय देना है। गए क्या है? अकर्मक क्रिया है, भूतकाल में है, पूर्वकालिक पक्ष है और कर्तरीवाच्य है और यहाँ पर कर्तरी प्रयोग किया गया है। उसके बाद है मेरे घर के पास मंदिर है। अब यहाँ पर के पास शब्द का हमें पद परिचय देना है। के पास क्या है? संबंध बोधक अव्यय है। घर तथा मंदिर संज्ञाओं के बीच में संबंध स्थापित करने का प्रकार कर रहा है। फिर नेक्स्ट है, कल मैंने राम और श्याम फिल्म देखी। यहाँ पे अब हमें परिचय देना और, और क्या है? समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। दो समानाधिकृत उपवाक्यों के बीच में कार्य एवं कारक का संबंध हमको प्रदर्शित करने का प्रकार यहाँ पर कर रहा है। इस प्रकार हम जो है विभिन्न प्रकार से पदों का पद परिचय देते हैं। वो जो हमने आपको प्रकार बताए उन सभी का पद परिचय मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे Like, Share और Comment और Subscribe अवश्य करें।